नमस्कार, देखिए आजकल कोई भी नहीं है जो google pay, फ़ोन पे, upi जो है यूज नहीं करता है payment सिस्टम को। किसी को चाय भी पीना है, चाय की टपरी पे भी जा रहा है तो वहाँ पे स्कैनर लगा हुआ है, वहाँ पे वो स्कैन कर रहा है, पाँच रुपये दस रुपये सही वहाँ पे स्कैन करके पे कर दे रहा है और वो अपना जो है काम वहाँ पे हो जाता है। कैशलेस इंडिया बन रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यही ट्रांजैक्शन करना आपको भारी पड़ सकता है और आपको लाखों रुपए का नुकसान भी दे सकता है। इसी विषय पे हम लोग इसमें इस video में बात करेंगे। तो नमस्कार, मेरा नाम है चंद्रकांत और आप देख रहे हैं safe india. देखिए होता क्या है कि हमारे पास अभी बहुत सारे ऐसे ऑडियंस है, ऐसे सब्सक्राइबर हैं जो सीएसपी चलाते हैं, या फिर मैं उन लोगों का भी बात करूंगा जो हेल्प पर्पस के लिए भी वो upi कर देते हैं, या फिर अपने ही खाते से payment करते हैं, खुद लेन देन करते हैं कुछ रिवार्ड्स पॉइंट्स वगैरह के लिए, या फिर कुछ लोग जो है सीएसपी जो चलाते हैं वो एक दो परसेंट लेकर के कैश ट्रांसफ़र भी कर देते हैं, या फिर कैश वो अपने upi के थ्रू अपने अकाउंट में लेते भी हैं। अगर देखिए कोई भी एक इंडिविजुअल पर्सन है तो उसके पास सेविंग अकाउंट है, और सेविंग अकाउंट जिसके पास भी है, सरकार के नियम के अनुसार अगर आप ढाई लाख से कम का आपका इनकम है तो आप जो है इनकम टैक्स से छुटकारा, मतलब आपको छूट है। लेकिन अगर इनकम आपका ढाई लाख रुपए से ऊपर है तो आपको इनकम का जो रिटर्न फाइल है वो करना पड़ता है, इनकम टैक्स भरना पड़ता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आजकल जो ये ट्रेंड चल रहा है upi स्कैन करो और payment कर दो, मैं आपको एक बात बता रहा हूं कि अगर आप किसी को आपको payment करना है, ठीक है, आप अगले से payment ले लेते हैं और फिर दूसरे किसी के पास भेज देते हैं। ऐसा नहीं है कि आप कमीशन कमाने के लिए payment कर रहे हैं, आप हेल्पिंग पर्पस के लिए भी, हेल्प के लिए भी आप ये काम कर रहे हैं। आप एक भी रुपये किसी से नहीं ले रहे हैं, आपको कोई भी इनकम नहीं हो रहा है वहाँ पे, बस आप लोगों की मदद कर रहे हैं। लेकिन सरकार के नज़र में वो आपका इनकम है। बैंक वाले क्या करते हैं, आप सोचिएगा सरकार के पास कैसे पहुंचेगा, तो बैंक वाले आपका ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड को सरकार के पास पहुंचाते हैं। वो वहां पे बताते हैं कि इनका जो है इतना ट्रांजैक्शन हो रहा है, इनको इनके पास इनकम टैक्स का नोटिस जो है भेजना चाहिए। तो मैं आप लोगों से इतना बोलूँगा कि अगर आप बिजनेस पर्पस के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, तो एक दो परसेंट के लालच में अपने सेविंग अकाउंट से ट्रांजैक्शन ना कीजिए। उसके लिए करंट अकाउंट है, आप उसको करंट अकाउंट में तब्दील कर लीजिए। सेविंग अकाउंट है तो उसको बदला करंट अकाउंट करवा लीजिए, या फिर करंट अकाउंट जो है एक नया खुलवा लीजिए।
उसके बाद जो है आप ऐसे ट्रांजैक्शन कीजिए। बैंक वाले से भी आप पूछ लीजिए वहाँ पे कि मैं कितना जो है ट्रांजैक्शन करूँगा तो हमको आईटीआर से छुटकारा रहेगा। और जो सेविंग अकाउंट वाले हैं उनके लिए मैं एकदम से उनको आगाह कर देता हूँ कि अगर आप बहुत सारा ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो आपके पास आईटीआर का नोटिस आ जाएगा और आपके पास कोई सबूत भी नहीं रहेगा ट्रांजैक्शन का। अगर आईटीआर में जब आप वहाँ पे जाके बोलिएगा कि मैं तो हेल्प पर्पस के लिए यूज़ किया हूँ इसको, मैं कुछ भी रुपया इससे नहीं कमाया हूँ, लेकिन लाखों रुपया का ट्रांजैक्शन तो आपके बैंक डिटेल में शो कर रहा है। आप भूल जाइएगा, आप स्क्रीनशॉट लेके नहीं रखिएगा, लेके रखिए भी, रखिएगा भी तो वो डिलीट हो जाएगा, लेकिन वहाँ पे आपका रिकॉर्ड बना हुआ है, ज़िंदगी भर तक वहाँ पे रिकॉर्ड रहता है। तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा है आप लोगों को बचना है। अगर आपका ट्रांजैक्शन ढाई लाख रुपए से कम होता है, ठीक है, मैं ज़्यादा हाईएस्ट तो करने का सलाह ही नहीं दूंगा कि मैं इसमें आप लोग, मैं हो या आप हो, इसमें रिस्क लीजिए, बिल्कुल ही रिस्क ना लीजिए, क्योंकि आईटीआर का नोटिस आने के बाद, इनकम टैक्स का नोटिस आने के बाद आप कुछ भी नहीं कर पाइएगा, क्योंकि आपके पास कोई भी सबूत, कोई भी गवाह नहीं बचा रहेगा कि आपके पास ये है, इससे आप बच जाएं। आने के बाद कुछ नहीं हो पाएगा। तो मैं बस आप लोगों से इतना ही आपको आगाह करूंगा कि आप जो है अगर इंडिविजुअल पर्सन है तो अपने काम से काम रखिए। ज़्यादा जो है ये हेल्पिंग पर्पस के लिए आपको ये कर रहा है तो अगर कोई बोल रहा है कि मुझे ऐसे पैसे ट्रांसफ़र कर देना है भाई साहब, उनको करना है तो उन्हीं के मोबाइल से लेके कर लीजिए, क्योंकि उन्हीं के मोबाइल से उनको उनका काम जो है कर दीजिए अगर वो ऐसा कर रहे हैं। नहीं तो फिर आप अपने अकाउंट में लेके फिर उनको भेजिएगा, आज नहीं भेजना है कल ही भेजना है, तो फिर आप बीच में अपने अकाउंट को जो है मोहरा बना रहे हैं, तो फिर उसके लिए जो है क्या दिक्कत हो सकता है। आपके अकाउंट में ज़्यादा ट्रांजैक्शन होगा तो उसमें आपको दिक्कत हो सकता है। तो बस इतना ही था इस video में। उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है इसको क्लियर कर लिए होंगे। फिर मिलते हैं हम लोग किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए नमस्कार।